Hey guys, welcome to MotorCar Gyan. दक्षिण अफ्रीका में आयोजित स्वतंत्रता दिवस के मौके पर महिंद्रा ने Scorpio N based पिकअप के कॉन्सेप्ट को अनवील कर दिया है, जहां इस पिकअप को महिंद्रा ने कई अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के लिए तैयार किया है। वहीं पिकअप को महिंद्रा इंडिया डिजाइन स्टूडियो में डिजाइन किया गया है, जहां पिकअप की हेडलाइट, बोनट, फेंडर और फ्रंट डोर Scorpio N के समान है। वहीं इसमें एग्रेसिव स्टाइल वाली पॉप आउट ग्रिल मिलती है। वहीं इसके फ्रंट में एक एलईडी लाइट बार भी दी गई है। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में। बात करूं इसके एक्सटीरियर की तो टेलगेट पर महिंद्रा लिखा हुआ है। वहीं बम्पर में रियर की ओर दो टो हुक दिए गए हैं, जिसके मिड हिस्से को एक लैडर के रूप में बनाया गया है ताकि लोड बेड पर चढ़ने में आसानी हो। वहीं इसके टेल लाइट में पिक्सल जैसा डिजाइन दिया गया है। वहीं कंपनी द्वारा हाल ही में जारी किए गए टीजर से ये सब कुछ पता चलता है। बात करें Mahindra Global Pickup कॉन्सेप्ट की खासियत की तो महिंद्रा का कहना है कि ग्लोबल पिकअप Features और टेक्नोलॉजी से लेस होगी, जहां इसमें level two ADAS, semi automatic parking और 5G based connectivity जैसे Features से लेस होगी। साथ ही ग्राहकों को इस पिकअप में सनरूफ भी मिलेगा। इसके अलावा ट्रेलर स्वे मिटिगेशन और ईएसपी जैसे Features मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं Mahindra global pickup concept engine और गियरबॉक्स की, तो महिंद्रा का कहना है कि नया pickup generation two all aluminium M Hawk diesel engine द्वारा संचालित होगा। इसमें सिक्स स्पीड मैनुअल या आइसिन से लिया गया सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक Transmission मिलेगा। साथ में Mahindra global pickup four wheel drive और शिफ्ट ऑन द फ्लाई क्षमता के साथ आएगा। साथ ही इसमें चार ड्राइविंग मोड भी मिलेंगे। वहीं संभावना है कि कंपनी इसको पेट्रोल वेरिएंट में भी लॉन्च कर सकती है, जहां दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और भारत के मुख्य बाजारों को देखते हुए प्रोडक्शन वेरिएंट डीजल इंजन के साथ आएगा। हालांकि जिन अन्य आसियान देशों में पेट्रोल पिकअप की मांग है, वहां ग्लोबल पिकअप को कंपनी पेट्रोल यूनिट में लॉन्च कर सकती है। हालांकि कंपनी की तरफ से इसकी कीमत और इसकी लॉन्च डेट के बारे में अभी तक कोई भी खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन हो सकता है कि कंपनी इसे दो हज़ार पच्चीस तक लॉन्च कर दे। रही बात कीमत की, तो कंपनी मेरे हिसाब से इसे पंद्रह से बीस लाख की कीमत में लॉन्च कर सकती है। तो गाइज ये थी स्कॉर्पियो एन पर बेस्ड Mahindra Global Pick Up के बारे में ऑल अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव ए गुड नाइट।